एक्टिविटी सीरीज में आपका स्वागत है। आज हम मोमबत्ती के द्वारा एक छोटी सी एक्टिविटी करके देखते हैं। इस एक्टिविटी को जब भी आप करें, बड़ों की निगरानी में करने की कोशिश करें। आइए करके देखते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पहली प्लेट में क्या किया, एक मोमबत्ती को किसी सिक्के या वॉशर पर रखें और इसके अंदर कोई भी आप फूड कलर डाल करके रंगीन पानी बना लें और एक गिलास। अब इस जलती हुई मोमबत्ती के ऊपर मैं गिलास को रखता हूँ और देखते हैं क्या होता है। तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं, जैसे जैसे मोमबत्ती बुझी, पानी का तल जो है वो गिलास में बढ़ गया। अब ऐसा हुआ क्यों हुआ होगा? सो संभावित जो इसका कारण है कि जो मोमबत्ती थी उसको जलने के लिए जो सहायक गैस थी उसका उपभोग उसने कर लिया और गर्म गैसें ऊपर उठ गई। इस कमी को पूरा करने के लिए, क्योंकि ये जो लिक्विड सरफेस है, स्लिपरी बॉन्ड थे यहाँ पर, इलास्टिसिटी बॉन्ड थे, तो बाहर से द्रव जो है उस कमी को पूरा करने के लिए इस गिलास के अंदर चला गया। अब हम दो मोमबत्ती के साथ इसको करके देखते हैं। अब मैं दोनों मोमबत्ती के ऊपर उसी तरीके से गिलास रखता हूँ। पहली मोमबत्ती बुझी और अब दूसरी मोमबत्ती बुझी। तो दोनों के लेवल में थोड़ा सा फ़र्क आया है। लाल वाला लिक्विड जो है वो ज़्यादा लेवल तक चढ़ा है। तो इसमें क्या रहा होगा, जो गिलास था उसमें एयर तो दोनों में ही बराबर थी, फिर दूसरे मोमबत्ती में ऐसा क्या था कि इसमें थोड़े से तल में वृद्धि हुई। तो इसके भी बहुत सारे संभावित कारण हो सकते हैं, इनको तलाशने की कोशिश करें। Thank you for watching this video.